आज का फर्स्ट वर्ड है इजहार या वेक्त करना इसकी इंगली से एक्सप्रेश नेक्स्ट वर्ड है धड़कना इसकी इंगली से पाउंड या बीट नेक्स्ट वर्ड है प्यार हूँ जाना इसकी इंगली से फॉल इन लव नेक्स्ट वर्ड है पुराना प्यार इसकी इंग्लिष है ओल्ड फ्लेम नेक्स्ट वर्ड है बचपन का प्यार इसकी इंग्लिष है पॉपी लव नेक्स्ट वर्ड है प्यार करना यह बहुत कॉमन सा है इसकी इंग्लिष है लव नेक्स्ट वर्ड है पसंद करना इसकी इंग्लिष है लाइक नेक्स्ट वर्ड है कसम खाना इसकी इंग्लिष है श्वेर नेक्स्ट वर्ड है वच्चन देना इसकी इंग्लिष है प्रॉमिष नेक्स्ट वर्ड है परभावित करना इसकी इंग्लिष है impress नेक्स्ट है गली लगाना इसकी इंग्लिष है hug और embarrass नेक्स्ट है सहलाना इसकी इंग्लिष है fondle नेक्स्ट है चूमना इसकी इंग्लिष है किश नेक्स्ट है याद करना किश को याद करना इसकी इंग्लिष है miss नेक्स्ट है संदिख करना, सक करना इसकी इंग्लिष है डाउट नेक्स्ट है विश्वास करना इसकी इंग्लिष है बिलीव नेक्स्ट है जासुसी करना इसकी इंग्लिष है स्पाई नेक्स्ट है धोखा देना इसकी इंग्लिष है चीट नेक्स्ट है प्रेमी इसकी इंग्लिष है boyfriend नेक्स्ट है प्रेमी का इसकी इंग्लिष है girlfriend नेक्स्ट है जोड़ा जो दो लोगों का जोड़ा होता है इसकी इंग्लिष है couple नेक्स्ट है वारा इसकी इंग्लिष है unmarried Next word is विवाहित इसकी इंग्लिश होती है married Next is जाने मन इसकी इंग्लिश है sweetheart Next is 로मानी इसकी इंग्लिश है romantic Next is प्रेम प्रशंग इसकी इंग्लिश है romance Next is मुलाकात इसकी इंग्लिश है date नेक्स्ट है तुफा इसकी इंगली से गिफ्ट या प्रजेंट नेक्स्ट वर्ड है गुल दस्ता इसकी इंगली से बुके